जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली आप सभी के बहुत ज्यादा जो कमेंट रहते हैं, जितने भी बच्चे जो SSC GD का पेपर देते हैं और जिन्हों का फिजिकल के लिए नंबर आ चुका है, जो कट ऑफ में आ चुके हैं जिसका नाम, उन सभी बच्चों का एक क्वेश्चन रहता है कि सर इसकी जो Final Cut-Off है वो कितनी बढ़ सकती है। मैं आपको बताऊं पहले सबसे पहले कि SSC GD 2015 वाली जो वैकेंसी थी इसके द्वारा मैंने ज्वाइन की थी सीआरपीएफ। SSC GD 2018 का पूरा का पूरा एनालाइज मैंने यूट्यूब पर किया, आप सबने मेरे वीडियो देखे होंगे। और ये है SSC GD 2021। मैं आपको बता दूं कि इस वैकेंसी के बारे में मैंने जितना भी बताया था उसके प्रूफ है। आप उन बच्चों, बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, मैं आपको 100% गारंटी देता हूं कि जो चीज़ें मैं बताता हूं उससे डिफॉल्ट नहीं हो सकती। हो सकता है कि उसके अराउंड में 1-2-5% का फर्क हो सकता है, लेकिन उससे आगे या पीछे नहीं हो सकता। मैं आपको बताऊंगा आज की Final Cut-Off कितनी ऊपर रह सकती है जो आपकी फिजिकली कट ऑफ आई है इसके बाद में। SSC GD 2018, 2015 और 2021, इन तीनों वैकेंसियों का जो मेरा तजुर्बा है वो पूरा पूरा आपके साथ शेयर करूंगा। और गारंटी है मेरी कि 100% आपको जो मैं आंकड़े प्रोवाइड करूंगा वो आपको वास्तविकता से जोड़ देंगे, ताकि आपकी जिंदगी खराब नहीं हो, ताकि आप आगे की तैयारी कर सको, आप निर्भर होकर ना बैठो। कई लोग ऐसे बोलते हैं कि प्लस एक बढ़ेगा, कट ऑफ से फिर 2 बढ़ेगा, कट ऑफ से फिर 3 बढ़ेगा। उन्होंने खुद ने SSC GD कभी पेपर दिया नहीं है, कभी ज्वाइन की नहीं है, उनको किस बारे में कोई भी नॉलेज नहीं है, बस ऐसे ही तुक्के मार रहे हैं। वास्तविकता से अभी मैं आपको रूबरू कराऊंगा ताकि आप आगे की मेहनत कर सको, अगली वैकेंसी के लिए तैयारी कर सको। आपको पता है कि SSC GD 2023 की घोषणा हो चुकी है और लगभग एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी 80,000 बता रहे हैं। 80,000 फिर ना भी आई तो 60-70 हज़ार की वैकेंसी तो रहेगी। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं, साथ ही जितने भी बच्चे प्रेजेंट टाइम में तैयारी कर रहे हैं किसकी, सीजीएल टायर की और आरआरबी एनटीपीसी की, तो उन सभी के लिए फ्री में मॉक टेस्ट है ओलिव बोर्ड की तरह से। मैंने नीचे लिंक दिया ओलिव बोर्ड का, बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं है। इसमें बहुत सारे बच्चे ने लगभग 1 लाख के आसपास बच्चे अटेंड करने वाले हैं इसको। आप भी जाइए अटेंड करिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो जल्दी से जाइए और अटेंड करिए भैया। अब एक चीज मैं आपको बताता हूं कि अगर ये राज्यों का मैं वीडियो भी बना रहा हूं, अगर आपको और अच्छे से एनालाइज करना आपके प्रत्येक राज्य वाइज स्टेट वाइज, तो आप COMMANDO ACADEMY सर्च करिए गूगल पे, वहां पर COMMANDO ACADEMY के नाम से आपको वेबसाइट मिलेगी सरकारी रिजल्ट करके, ठीक है, COMMANDO ACADEMY सरकारी लेटेस्ट जॉब करके आप उस पर क्लिक करिए। वहां से आप SSC GD result में जाइए, रिजल्ट वाले ऑप्शन में जाइए, SSC GD में जाइए, वहां पे पूरा का पूरा मैंने एनालाइज करके पूरा का पूरा डाटा फीड किया है। आप उसको अपने स्टेट वाइज दे सकते हैं, आपको सिर्फ गूगल पे लिखना है COMMANDO ACADEMY, ठीक है लाडलो। चलिए बात करते हैं अब SSC GD 2021 के बारे में। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूंगा, आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि आपने पेपर पास किया है। दूसरी, सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी जो आपकी कट ऑफ आई है ये है लाडलो फिजिकल की कट ऑफ। फिजिकल की जो कट ऑफ आई है इसमें लगभग आप सभी को पता है कि 3 लाख विद्यार्थियों को पास किया गया है।
आंकड़े आप सभी के साथ स्पष्ट है। और मैंने आपको अब मेरा पहला वीडियो देखा था जिसमें मैंने बताया था कि पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर के आसपास की ये वैकेंसी है, इसमें लगभग ढाई लाख से तीन लाख के आसपास बच्चे पास किए जाएंगे। उसके पीछे रीजन ये है कि दस गुना पास किए जाते हैं, लेकिन इस बार सीटें कम होने के कारण बारह गुना पास किया गया है। अब हर बार दस गुना पास किया जाता है तो उस समय भी मेरिट की जो कंडीशन होती है वो बहुत ही डिफिकल्ट होता है नंबर लेना, बहुत हार्ड हो जाता है। तो इस बार तो आप सोचिए कि बारह गुना पास किए तो और भी मुश्किलें आएगी। तो जो बच्चे, चाहे आप कोई से भी स्टेट से बिलोंग करते हो, पहली बात तो सुनिए कि ये पहली कट ऑफ है। इसके बाद में फिजिकल जब आप फिट हो जाओगे, दूसरी कट ऑफ आएगी, वो आएगी मेडिकल के लिए। जो मेडिकल की कट ऑफ है मैं आपको बता दूं कि मेडिकल के लिए जो बच्चे बुलाए जाएंगे वो बच्चे होंगे एक लाख। तो कितने बच्चे छट जाएंगे इसमें से? दो लाख बच्चे आउट हो जाएंगे। दो लाख बच्चों को आउट करने का मतलब आप सोचिए कि मेरिट कितनी बचेगी। प्रत्येक राज्य की अगर मैं बात करूं तो प्रत्येक राज्य में कुछ ऐसे राज्य हैं जिनको मैं अभी साइड में करना चाहता हूं। उन राज्यों की मेरिट में ज्यादा बदलाव नहीं आते, तो वो कौन कौन से राज्य हैं मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, एक चीज और बता दूं लाड लो कि SSC gd 2023 के लिए हमारी अकेडमी में, यानी COMMANDO ACADEMY कुचामन सिटी, एक अप्रैल से दस अप्रैल तक एडमिशन ओपन है गारंटी बेच के। गारंटी बेच की जो फीस है एक लाख बीस हजार रुपये फीस है। अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है एस एस एक साल के अंदर किसी भी गवर्नमेंट जॉब में, तो आपको पचास हजार रुपये फीस रिटर्न कर दी जाएगी। ठीक है, अकेडमी हमारी कुचामन सिटी राजस्थान में, सिलेक्शन नहीं तो फीस नहीं। ठीक है, गारंटी बेच के भी एडमिशन चल रहे हैं। SSC gd, इसमें आप आरपीएफ कांस्टेबल कर सकते हैं, दिल्ली पुलिस कर सकते हैं, जितने भी वैकेंसियां हैं उन सभी की तैयारी कर सकते हैं, केवल एक ही फीस में, नेवी एयरफोर्स सभी की सिंगल फीस में। SSC gd का रिजल्ट आपने हमारा देखा होगा, बावन में से चालीस बच्चे हमारे पास हैं। तो आपको प्रूफ के लिए ये चीज़ें हैं, बताने की जरूरत नहीं। इनका ऑनलाइन डाटा भी हमारे पास में, ऑफलाइन आप अकेडमी में आके भी इनका पूरा का पूरा डाटा चेक कर सकते हो, पड़ताल कर सकते हो, इन बच्चों के पेरेंट्स से बात कर सकते हो, इन बच्चों से बात कर सकते हो। इतना हम प्रूफ देते हैं। और जो फीस रिटर्न है, अगर सिलेक्शन नहीं होता तो वो भी हम लिखित में देते हैं। अगर आपको अकेडमी आना है, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने नंबर लिख दिया है, नहीं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, nine five triple eight one zero six zero eight. ठीक है, गारंटी बैच के अभी एडमिशन शुरू हो गए हैं, दस तारीख तक ये एडमिशन चलेंगे, तो जल्दी से जल्दी आप एडमिशन ले सकते हैं। उन्नबे पचपन अड़सठ पंद्रह सतहत्तर, इन दोनों नंबर पे आप कॉल कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको अकेडमी आना है। हाँ, अब मैं जिन बच्चों की, जिन स्टेट की बात करता था कि इनको मैं साइड में रख दूं, तो वो स्टेट की मैं आपको बताता हूं। देखिए, उन स्टेट में आप अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक और आपका असम, ये जो मैं राज्य बता रहा हूं, यानी लगभग भारत के 28 राज्यों में से अगर मैं बात करूं 16 राज्य की, तो इनकी इन राज्यों में जो मेडिकल की जो कट ऑफ जाएगी ज़्यादा बदलाव नहीं आता है। ये नहीं कि प्लस नहीं जाता, बिल्कुल प्लस जाता है, लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आप इन राज्य से हैं, अगर आप इन राज्य से हैं तो आप मान लीजिए जनरल कैटेगरी से हैं, या ओबीसी से हैं, या ईडब्ल्यूएस से हैं, या एससी से हैं, या एसटी से हैं। देखिए आरक्षण बहुत प्रकार के जुड़ते हैं ssc gd की वैकेंसी में, अलग अलग टाइप के। कैसे, आप जनरल हैं, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, इसके साथ में अब आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल के, जैसे जनरल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, या आप नक्सल से बिलोंग करते हैं, या आप बॉर्डर से बिलोंग करते हैं, तो इन सभी के आरक्षण ssc gd में जुड़ते हैं। बात समझ आई? अब जो मैं राज्य बता रहा हूं, पहले जो 16 राज्य के आसपास के जो नाम आप सभी समझ गए होंगे कि मैं किन राज्यों का नाम लेना चाहता हूं। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आपका गुजरात भी उसमें से एक हो सकता है, लेकिन गुजरात की इस बार मेरिट अप करेगी। उसके अलावा जितने भी जैसे असम हो गया, पश्चिम बंगाल है, तेलंगाना हो जाएगा, आंध्र प्रदेश हो जाएगा, कर्नाटक, ये जो राज्य हैं जहां पर क्या है फोर्स का बोलबाला कम है, ठीक है, तो इन राज्यों की जो कट ऑफ है, ये अगर आप इनमें अगर नक्सल एरिया से बिलोंग करते हैं, या अगर आप इनमें बॉर्डर एरिया से बिलोंग करते हैं, या इन तीनों में से कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपकी जो कट ऑफ जाएगी वो ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाएगी। ध्यान रखना, मेडिकल के लिए तो विशेष करके बहुत कम ऊपर जा पाएगी, एक नंबर या दो नंबर बहुत कम, और लड़कियों की तो बहुत ही माइनर डिस्टेंस से ऊपर बढ़ेगी। तो आपको फिजिकल की तैयारी हंड्रेड परसेंट करनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। अब ये तो वो राज्य हो गए कि जहां की cut off, final cut off भी पचास के आसपास रहती है। ये मैं उन राज्यों की बात करता हूं जिनकी आप Final Cut-Off पचास के आसपास देखते हैं, पिछली वैकेंसी दो हज़ार अठारह वाली की, जिस स्टेट में पचास के आसपास कट ऑफ रही है, उन राज्यों की मैं बात कर रहा हूं कि आपकी फिजिकल के बाद में मेडिकल जो कट ऑफ लिस्ट आएगी उसमें ज्यादा डिस्टेंस नहीं होगा, स्पेशली अगर लड़की है तो बिल्कुल भी नहीं होगा। अब इसके अलावा मैं यहाँ कुछ राज्यों के नाम लिख रहा हूं, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, MP, UP, Rajasthan, Haryana, Punjab, MP, UP, Delhi और राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, एमपी। हाँ, इसमें आप झारखंड ले लीजिए, नक्सल जो जनरल एरिया झारखंड, छत्तीसगढ़ भी ले लीजिए। छत्तीसगढ़ का केवल मैं ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ का केवल जनरल एरिया की बात कर रहा हूँ, जनरल डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। इसके अलावा आप महाराष्ट्र ले लीजिए और बिहार ले लीजिए, जे एंड के ले लीजिए, नहीं जम्मू कश्मीर ले लीजिए, और राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, MP, यूपी, दिल्ली, झारखंड, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, बिहार, जम्मू कश्मीर और गुजरात। गुजरात भी आप इसी में ले, इस बार आप उसमें नहीं ले सकते गुजरात को, क्योंकि पिछली बार भी गुजरात की मेरिट बाद में अप गई थी। तो ये जो स्टेट है इनकी मैं बता दूं, इन स्टेट में क्या है कि जो भी जो फिजिकल की आपकी कट ऑफ गई है, ये जो फिजिकल की आपकी कट ऑफ है, ये ध्यान रखना काफी माइनर यानी काफी कम है। अगर आपका फिजिकल की कट ऑफ से अगर नॉर्मलाइजेशन के बाद भी एक नंबर प्लस है या दो नंबर प्लस है या तीन नंबर प्लस है या चार नंबर प्लस है, इनमें से अगर कोई भी प्लस है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर प्लस है, तो आपको कभी भी निश्चित नहीं होना। अगर आपके पांच नंबर प्लस भी है और अगर आप चाहे कोई सी भी कैटेगरी इनमें से, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो भी आपको किसी भी कंडीशन में ये नहीं सोचना है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आपका सिलेक्शन के चांसेस मैं आपको बता दूं दस परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट के बीच में आप ये अनुमानित कर लीजिए, दस परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट, और वो भी बहुत ही रेयर केस में, मेरे अनुमान से ये भी नहीं। आपको फिजिकल जरूर देना है, फिजिकल की तैयारी जरूर करना है, इसमें कोई शक नहीं है। क्यों देना है फिजिकल? मान लीजिए खुदा ना खास्ता आप ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और ऐसी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, नक्सल एरिया से बिलोंग करते हो, जनरल एरिया से बिलोंग करते हो, और आपकी जो कट ऑफ है वो मान लीजिए अप ना जाए, वहां से आपकी ऐसी कैटेगरी की सीटें बहुत अच्छी हो, मान लो आप यूपी से है, यूपी से ऐसी कैटेगरी की सीटें बहुत अच्छी है, तो आपको मिल जाएगा। इसीलिए आपको फिजिकल की तैयारी करनी है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन आप निश्चित ना होइए कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस कंडीशन में। जिन बच्चों के फिजिकल की कट ऑफ से दस नंबर प्लस है या इससे भी ज्यादा नंबर प्लस है, जिन बच्चों के फिजिकल के कट ऑफ के लिए दस नंबर प्लस है या इससे भी ज्यादा नंबर प्लस है, वो कहीं ना कहीं रिलैक्स हो सकते हैं, बाकी नहीं। बाकी आप एक दो तीन चार पांच अगर नंबर पे सोच रहे हैं, आपको फिजिकली तैयारी करनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल से आपको साथ में आने वाली सभी वैकेंसियों की तैयारी करनी चाहिए। इन सभी स्टेट की अगर मैं बात करूं, अब इनमें से कुछ ऐसे स्टेट है जैसे जे एंड के एक ले लेता हूं मैं और गुजरात एक ले लेता हूं। यहां पर आपके अगर चार नंबर पांच नंबर भी प्लस है तो भी आपकी नौकरी लगने के जो मैंने चांस बताए ना दस परसेंट या पच्चीस परसेंट, ये इन्हीं राज्य से है। लेकिन अगर आप राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, एमपी, यूपी, दिल्ली, अगर इन छह स्टेट से हैं तो आप चार नंबर पांच नंबर प्लस को अपना नौकरी मत मानिए। फिजिकल जरूर तैयार करिए, फिजिकल देना भी है, आपको फायदा भी होगा उसका, लेकिन नौकरी के लिए आप निश्चित ना होइए, आपको अगली वैकेंसियों की तैयारी करना बहुत जरूरी है। ठीक है, कभी भी आपको इसके लिए निश्चित नहीं होना है, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि पिछली जो मेरिट गई थी उसमें लड़कियों की भी दस दस नंबर प्लस चली गई, लड़कियों की आप सोचिए, तो बाकी की तो आप उम्मीद ही क्या रखें। तो ये कुछ आंकड़ा है, आपको कुछ और पूरा डिटेल में देखना तो COMMANDO ACADEMY आप गूगल करिए, वहां हमारी वेबसाइट पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। लाडलो, जय हिंद, जय भारत।